हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cookwith bholi में। आज मैं आप सभी के साथ mohanthal की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी share करने वाली हूं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक बड़ा बर्तन लिया है, उसके ऊपर इस तरह से छन्नी रख दिया है मैंने और इसमें एक कटोरी बेसन डालेंगे। तो बेसन जो सभी के घर में यूज़ होता है ये वही वाला है। तो आप कोई भी एक बर्तन सेट कर लीजिए, उसी के हिसाब से हम सारा मेज़रमेंट सेट करेंगे। तो बेसन को सबसे पहले छान लेना है हमें, ताकि इसमें जो गुठलियाँ वगैरह हो वो निकल जाए। अब यहाँ पर मैंने तीन चम्मच देसी घी लिया है और तीन चम्मच ही इसमें हम दूध डालेंगे। तो दूध आप रूम टेम्परेचर का लीजिए, गर्म नहीं लेना है। अब इसे हाथ में इस तरह से मसलते हुए इसका हमें मोवन लगाना है। तो अच्छे से आप इस तरह से रब करते जाइए ताकि जो मोवन है वो सभी बेसन में पूरी तरह से अच्छे से लग जाए। तो ये देखिए मोवन अच्छे से लग चुकी है सारे बेसन में। अब एक मिक्सी का जार लेंगे हम और इसमें ये जो बेसन है उसे डालेंगे और धीरे-धीरे करके हमें इसे मिक्सी को चलाना है, जिससे इसमें जो दाने हैं वो एकदम इवन हो जाए, छोटे या बड़े ना रहें। तो एक साथ एकदम तेज नहीं पीसना है हमें, रुक रुक कर आप पीस लीजिए। और ये देखिए एकदम दाने इसके एकदम बराबर हो चुके हैं। इस तरह से अब आप जब चेक करेंगे इसे तो एकदम ऐसा लगेगा जै-, जैसे कि ये रवा है। तो बस इतना ही हमें मिक्स करना था इसे। अब एक कढ़ाई में हम इसे डाल देंगे और एकदम स्लो गैस पर हमें इसे भूनना है। अब यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी डाला है। तो घी डालने के बाद इसे लगभग दस मिनट के लिए हमें भूनना है और फ्लेम को आप एकदम लो ही रखिए। ज़्यादा तेज़ आंच पर आप भूनेंगे तो ये जल जाएगी। तो पूरा जो प्रोसेस है ये एकदम स्लो फ्लेम पर ही हमें करना है। और ये देखिए इसे भूनते हुए मुझे लगभग दस मिनट हो चुके हैं और इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है। और यहाँ पर अब मैंने एक कटोरी घर की रखी हुई मलाई ली है, इसे मैंने फ्रीज़र में स्टोर करके रख दिया था। तो जिस कटोरी से हमने बेसन लिया था, अगर उस कटोरी से देखें तो ये आधे, आधा कटोरी है। तो मलाई डालने के बाद भी हमें इसे दस मिनट के लिए और भूनना है मलाई के साथ में, जिससे कि मलाई जो है वो मेल्ट हो जाए और इसका जो घी है वो अलग निकल जाए। तो ये देखिए लगभग भूनते हुए मुझे फिर से दस मिनट हो चुके हैं और फ्लेम को अभी भी हमें लो ही रखना है। और अब देखिए इसे कंटिन्यू चलाते हुए इसका कलर आप देख सकते हैं चेंज हो गया है, पहले से काफ़ी डार्क हो गया इसका कलर। तो इतना ही भूनना है हमें। गैस को हम बंद कर लेंगे और इसे इसी तरह से चलाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अगर हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो नीचे जलने लगेगी, तो थोड़ा सा आप चलाते हुए इसे ठंडा कर लीजिए।
अब एक बर्तन लिया है मैंने, इसमें हम चाशनी बनाएंगे। तो उसी कटोरी से एक कटोरी यहाँ यहाँ पर मैंने शक्कर लिया है और आधा कटोरी यहाँ पर पानी है। एक इलायची छील करके डाल दीजिए इसी में, ताकि इसका जो फ्लेवर है वो अच्छा आए। अब इसे हमें मेल्ट करना है और इसकी लगभग डेढ़ तार की हमें चाशनी बनानी है। तो 10 मिनट के लिए मैंने इसे उबाल लिया है और जब इस तरह से आप चेक करेंगे तो ये एकदम गाढ़ी सी चिपचिपी लग रही है। और ये देखिए इसमें हल्का सा तार बन गया है। दो तीन मिनट इसे हम और गाढ़ा कर लेंगे। अगर आपको Mohanthal थोड़ा टाइट चाहिए तो आप इसे और भी गाढ़ा कर सकते हैं चाशनी को। और हमें लूज़ रखना है तो यहाँ पर डेढ़ तार की चाशनी बनाएंगे। Mohanthal दो तरह से बनती है। बहुत लोग इसे थोड़ा हार्ड पसंद करते हैं और बहुत लोगों को ये थोड़ा सॉफ्ट पसंद आती है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट बना रहे हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने डेढ़ तार की चाशनी बनाई है। अगर आपको हार्ड रखना है तो इसे दो दो तार की चाशनी बनाइए आप। गैस को मैंने बंद कर दिया था और ये अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब इसी में हम चाशनी डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके चाशनी डालना है हमें, इकट्ठे पूरा नहीं डालेंगे हम। इसे मिक्स कर लेंगे तो धीरे से जो बेसन है वो फूल जाएगी इसी में। तो यहाँ पर परफेक्ट है, इस इतना ही चाशनी डालना है और ज़्यादा नहीं डालूँगी मैं। तो आपका बेसन जितना मोटा या पतला है उसके ऊपर ये डिपेंड करता है कि आपको कितना चाशनी डालना है। तो इससे ज़्यादा चाशनी हमें नहीं डालना है। और अब एक बर्तन जिसमें भी हमें मिठाई बनाना है उसे हम ग्रीस कर लेंगे घी या तेल डाल करके। अब ये बेसन का मिश्रण इसमें डाल देंगे। अगर आप इस तरह से चेक करेंगे तो ये गोला बन बन रही है इसकी, परफेक्ट है इसमें चाशनी। चम्मच में तेल लगा करके आप इसे एकदम इक्वल कर दीजिए, चिकना कर लेंगे इसे हम। इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट कटे हुए डाल देंगे और इसे लगभग रात भर के लिए आप छोड़ दीजिए और नहीं तो कम से कम चार पाँच घंटे के लिए आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए ताकि ये जम करके अच्छे से सेट हो जाए। और ये देखिए मैंने इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दिया था, फ्रिज में नहीं डाला था मैंने। और अब ये जम करके रेडी है। तो ये देखिए बहुत ही दानेदार और बहुत ही टेस्टी हमारी बेसन की बर्फ़ी या Mohanthal बन करके तैयार है। तो I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।